हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जब हम कुछ शेयर्स को सेल करने के लिए जाते हैं तो यह मैसेज शो होता है और कभी-कभी ये शेयर सेल भी नहीं हो पाते हैं, तो इसके पीछे क्या कारण है और T2T Stocks क्या होते हैं, यह भी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त मनीष कुमावत और Wealth pool चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं T2T का मतलब क्या होता है। T2T का मतलब ट्रेड टू ट्रेड होता है। या इस मैसेज का मतलब है आप जो ये स्टॉक सेल कर रहे हो ये स्टॉक T2T Stocks की लिस्ट में शामिल है। जो छोटे पेनी स्टॉक्स होते हैं और जिन कंपनीज का मार्केट के 500 करोड़ से कम होता है वे स्टॉक्स T2T Stocks में रखे जाते हैं। T2T Stocks को आप डिलीवरी में ही बाई कर सकते हो। इन स्टॉक्स में इंट्राडे ट्रेड बंद रहती है। जो स्टॉक्स F&O trading में शामिल नहीं है वे stocks mostly T2T Stocks की लिस्ट में आते हैं। जब हम इन स्टॉक्स को बाई करते हैं तो इन स्टॉक्स को हमारे डीमेट अकाउंट में आने में 2 वर्किंग डेज का टाइम लगता है। वर्किंग डेज में सैटरडे संडे और गवर्नमेंट हॉलीडेज काउंट नहीं होते हैं। जिस दिन आपने शेयर्स बाई किए हैं उस दिन के बाद अगले 2 दिन तक इन शेयर्स को सेल नहीं कर पाओगे। 2 दिन के बाद ही आप इन शेयर्स को सेल कर सकते हो। चलिए इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आज सोमवार है, आज आपने इन शेयर्स को बाई किया, अब अगले 2 दिन यानी बुधवार तक ये स्टॉक आपके डीमेट अकाउंट में आएंगे। आप गुरुवार को या गुरुवार के बाद कभी भी इन शेयर्स को सेल कर सकते हो। आपके शेयर्स इजीली सेल हो जाएंगे। अगर किसी एक्सेप्शन में 2 दिन के बाद भी आपके शेयर सेल नहीं होते तो आपको जो प्रॉब्लम आ रही है उनका स्क्रीनशॉट लेकर अपने ब्रोकर की मेल आईडी पर मेल टाइप करके अपनी प्रॉब्लम वहां शेयर कीजिए। आपका ब्रोकर 1 वर्किंग डे में आपको रेस्पॉन्स देगा। उसके बाद आप उन शेयर्स को इजीली सेल कर पाओगे। ज्यादातर T2T Stocks में Lower circuit लगा होने की वजह से आपके शेयर सेल नहीं होते। अपर एंड Lower circuit को समझने के लिए डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दिया गया वीडियो देख सकते हैं। I hope आपको वीडियो में दी गई जानकारी हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको Share Market से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में Wealth pool beginners के टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी हुई है, वहां आप अपने डाउट शेयर कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन में है।